तो इंडियन बाइक ड्राइन 3D के अंदर आज हम खेलने वाले हैं एक ट्रेन इटर मॉन्स्टर बन कर हम ट्रेन को ही नहीं खाएंगे आज हम पुलीस, स्टेशन, सिटी के सारे बिल्डिंग्स को कच्चा चब आजाएंगे और लास्ट में हम लोग फाइट करने वाले हैं इसके जैसे सेम एक इटर मॉन्स्टर ट्रेन से लेकिन क्यूं यहां पे आप लोग देख सकते हूं हमने सिटी के सारे ट्रेन और बिल्डिंग्स को खतम कर दिया अरे यार यह पुलीस वालों ने सुबर सुबर क्या ही वीडियो क्या चीज़ है एशी जो पुठे ट्रेन को एक बार में ही निकल गयी। पुलीस वालों ने बोला कि ले ट्रेन को ही नहीं निकल 돼 cesity के सारे यह बिल्डिंग्स को बहुत जल्दी से ओल रहे इसको जल से खतम करना पड़ेगा उन्हों ने बोला उन्होंने कि ये तुमारे बिल्डिंग्स को भी निगलेगी पुलिस स्टेशन को भी निगलेगी खतम कर देगी सारे सिटी को गाएज तो इस चीज से हम लोग को बजना होगा तो गाईज ऐसा क्या कराजा कि हम लोग से बज़ी फोगतनों पुلिस वालों तो आप हमारे सब्सक्राइबर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करो और नीचे वीडियो देखो तो इस बार गाईज हम लोग पूरा कोशिज करेंगे पुलीस वालों को बाचानी की तो पुलीस वालों को इतना कॉंफिडेंस है चलो गाईज अपना बाईग यहां पर पार करते हैं और पुलीस वालों से पूछते हैं कि अपने लाइक क्या काम है जो हम लोग कर सकते हैं तो हेलो सर आपने मुझे बुलाये और आप मुझे जल्द से जल्द बताओ कि मेरा क्या काम है मुझे क्या करना है सिटी का कोई एक बंदा यह बैक्षिंग और वह बन चुका है ट्रेंगलिन दिक्कत यह कि यह इसको मारने के लिए कि उसके आसपास एक छोटे-छोटे ट्रेनिटर मोंस्टर में लेंगे तुम्हें उन लोकों को खतम करके उस सिरेंज को कलेक्ट कर लेना है नेक्स्ट मिसन में तुम्हें फोन पर बता दूंगा उसके लिए तुम्हें तुम्हें all the rest यह काफी लंबा ज्यादा चोड़ा यह ग्यान दे दिया मुझे तो जल्दी से चलते हैं गाइस गाइस जो आपने देखा ट्रेनिटर मोंस्टर कोई है ही ने मुझे लगा कोई यह दूसरे जगह से आया होगा यह तो कुछ ऐसा हुआगा यह कहीं से टेलिपोर्ट हुआ होगा लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है गाइस यह कोई इंसान ही है गाइस और इसके पूर कोई इंसान ही है जो इसको पूरा कंट्रोल कर रहा है तो चलो जल्दी से उस injection को लेकर आते हैं तो यहाँ से हम लोगों को एक jump लगाना है सीधा वहाँ तक जाने के लिए तो यहाँ से हमने jump लगा दिया guys और यहाँ पे हम लोग सीधे पहुँच जाए ओके लेज़ गो सीधा हम लोग इस track पे आ गए तो अच्छा है तो यहाँ से हम लोग को सीधे जाना है और वो जो building अना काफी फेमस है guys almost जितने भी challenges बगार होते ना guys इस game में वो सारे challenges इसी building पे आते हैं वो चलो चलते हैं अरे भाई ज्यादा तेज भगा दिया क्या भाई तो वरना मैं सीधे नीचे जाता अच्छा है आ गया अब यहाँ से हम लोग सीधे नीचे जाते हैं यहाँ से हम लोग easy चला लेंगे गड़ी कोई difficult वाला scene है नहीं यहाँ से हम लोग को सीधे जाना है अरे भाई ये क्या है अरे भाई sit ओ यार भाई थोड़ा से रह गया था यार ओके भाई हम लोग को फिर से ध्यान से जाना पड़ेगा उस बार मैंने काफी ज्यादा जम्प मार दिया था इस बार नहीं तो चलते हैं let's go तो यहाँ से हम लोग almost पहुँच चुके हैं गाईस जो आपको सामने बिल्डिंग दिख रही है न उसी को ऊपर है वो injection तो उससे पहले हम लोग को injection collect करना गाईस और पुलीस वालों ने बोला था कि मैं तुमको फोन पे बताऊंगा एक और challenge करना है तो जल्दी से इसको collect करते हैं यहाँ पे हम लोगों को काफी सतर कराना है गाईस क्योंकि यहाँ पे छोटे छोटे बेबी ट्रेन इटर मॉंस्टर भी है जो कि वो लोग हम पे attack करके हमें मार भी सकते हैं तो प्रोपर हम लोग को अपने उपर ध्यान रखना पड़ेगा गाईस तो चलो कोई बाद नहीं तो यहाँ पे सबसे पहले मैं यहाँ पे आ जाता हूँ अरे बाई रुखजा रुखजा चलो तो मैं अपनी गाड़ी यहाँ पे side में लगाता हूँ गाईस और फिर देखते हैं कि कौन है यहाँ पर यार तो यह रहे छोटे छोटे इटर मोई जो यह वैक्सिन को यह save कर रहे हैं तो हम लोगों को इस व्याद पर लगाना होगा भाई तो इतनी छोटा सा है मेरे पर attack कर रहा चलो यह लोग गन से मारते हैं अरे मरजा भाई के सारे खतम हो चुके हैं यहाँ पे भाई यह बेबी मोईस्टर थे ना इसलिए गन से मर चुके हैं और ना आते तो यह नहीं मरते हैं तो चलो यार यहाँ से हम लोग बैक्सिन को उठाते हैं और यहाँ से जल्दी से चलते हैं हम लोगों को इंजेक्सिन बीच यह गाईस और पुलिस वालो ने यह बोला दा कि तुम्हें मिच्जन क्या है तो अच्छा गाईज तो हम लोग को इस चैल्ना के एंड में जाना होगा और को यह वाला injection ओके ठीक है गाईज आप लोग देख सकते हो कितना बड़ा injection है तो जल्दी से चलते हैं वहाँ पर अपने बाइक को उठाते हैं और जल्दी से चलते हैं चलेंज के एंड में और यहां से डारेक्ट नीचे जलांग लगाते हैं वेट यहां से चला जाता सिधे बिलनिक पे तो कितना अच्छा रहता है ओके नीचे ने गिरना ओ भाई नीचे ने गिरा यार यह बाई काफी मस्त है तो जल्दी से चलते बाई यह नेक्स्ट मिशन कंप्लीट करन हम लोग को इंजेक्शन मिल जाएगा यह च्छोटे मोटे चलेंज भाई इसको कंप्लीट करना बहुत ही आसान है यहां से इजी निकल जाएगे गस यह देखो यहां से हम साथ जंप से लगाने गया यहां पर वैसे साथ जगए यहां से निकल जाते हैं तो बाई टेककर हो क सारे पंखे अबे नहीं चे बीचे बाई और हम लोग काफी केश से बाई भगाएंगे तो चलो चलते अरे भाई यह फर्स्ट वाला पंखा ना काफी टाइम वेस्ट करा रहा है इसको अच्छे से देखते हैं कि कि सैट जाता है और फिर जगा में लेको निकलेंगे तो चलो य यह इस पोजीशन में आएगा इसके ऊपर से लोग बाई लेकर निकल जाएंगे गाईज चलो यह आगया लेक्स गो यह किस तरह से जा रहा है कहीं उपर उड़ना जाओं मैं तो नीचे नीचे बाई कहां पर जा रहा है यह ओ भाई फिर से कंटेनर चल उपर चड़ जा बा यहां से साथ Easily हम लोग निकल जाएंगे क्या ही मस्त खतरनाक तरीके से यहां से में निकला हूं भाई यहां से ध्यान से निकलेंगे और यहां से लिगको tois ओर आगे चाना यहां से आपको और मॉस्ट दिख रही होगी तो यहां से कुछ है क्या बाई पूप करना है कि वाई ओ नहीं नहीं यहां पर रुक जाते हैं गाइस काफी डीफिकल्ट लग रहा है चिक पॉइंट लगा दिया इसको ले लेते हैं और नहीं मर और जाया तो देखने में अईसा लग रहा है गाईस कि मैं मरूंगा तो यहां से सिधे स्पीन ले चलते जंप लगाते जो होगा देखा जाएगा गाईज अब नहीं ओके भाई अब यार नीचे आजा नीचे आजा भाई ओ आगया ओ भाई क्या मस्ती कलच किया भाई ओ भाई साब इस्टेंट तायार तो फाइनली हम लोग यह चलेंज पूरा कर लिए भाई और उल्ख को इंजेक्शन लगने वाली है क्णोर इंजेक्शन में मिल चुका है तो अपने पास वर यह सिल्ड भी सिफ्ड के वाई व्यक्षीन भी में अभी लगेंगे हम नहीं तो यहां पर गाइस Franklin सो चुका है और यहां पर इंजक्षण में वैक्षिन भरस ही नहीं रहता है किसी को इंजएक्षेंस से डर लगता इसम अप यह ट्रेन इटर मॉन्स्टर बन चुके यह देखो कितना यह जीब दिख रहे हैं कहने को तो यह ट्रेन इटर है बट यह भाई साब यह कुछ भी खा सकता है वैयार कुछ इसके अब लोग धात देखो अंदर से ऐसा लग रहा कि यह कोई इंसान है तो जल्दी से चलते हैं इस पूरी खतरनाक तरीके से इस बिल्डिंग को खा रहे है यह जैस्ट यही एक बाइट कर रहा है और बिल्डिंग खतम लिटरली बहुत ही खतरना है गाईज चलो यहां पर इसको खा लिया खतम चलो अपने घर को खाते हैं गाईज चलो यह भी खतम यह कितना खतरनाक से बचना था यह खुदी सबको खा रहा है तो मौज मस्ती रुकली नहीं चाहिए मौज मस्ती रुकली नहीं चाहिए गाइस चलो यह पुलिस वालों का स्टेशन खाते हैं और इसको भी खा लिया गाइस यह पुलिस वाले सोच रहूंगे कि इसको हमने बचाने कि यह बनाया है गाईज तो हमारा टार्गेट है गाईज उस मोंस्टर को खतम करना तो देखते हो कहां पर है भाई वो मिल चुका है सेम देखो ऐसे ही दिख रहा है हमारा है एलो कलर का आखो वाला और वो जो ग्रीन कलर वाला ना गाईज वो बहुत ही खतरनाक है वो हमारे सीटी को खतम कर उसको हम लोग खाएंगे तो यह राज सामने तो चलो बेटा आजा बेटा आप तुमको खाएंगे हम अरे भाई इसको हलकी सी चोटाई सिर्फ अभी तुम मेरा अल्टैक डिक बेटा ओके यह एक ही बाइट में पूरा खतम हो चुका है गाईज अगर आप लोगों ने यहां तक वीडियो देख लिया है तो इस कमेंट के नीचे आप यह वाला इमोजी टाइप करके बताना और मिलतें नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाई बाई गाईज और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ओके बाई